रेत में गिरी हुई चीनी चींटी तो उठा सकती है पर हाथी नहीं। इसलिए छोटे आदमी को छोटा मत समझो, कभी-कभी छोटा आदमी भी बड़ा काम कर जाता है। लक्ष्मी की चोरी हो सकती है लेकिन सरस्वती की नहीं। इसलिए अपने बच्चों को धनवान बनाने से पहले शिक्षित बनाइए। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और हमारे जीवन को सबसे अधिक प्रभावित करने वाले Brahaspati के मीन राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। इस एपिसोड में मैं सिर्फ मकर राशि पर Brahaspati के गोचर परिवर्तन का क्या असर पड़ेगा इसके बारे में विश्लेषण कर रहा हूं। क्या आप धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष यह चार प्रकार के पुरुषार्थ प्राप्त करना चाहते हैं? क्योंकि Brahaspati फर्स्ट, फिफ्थ, नाइन्थ और टेंथ भावों के अर्थात चार भावों के कारक ग्रह हैं। इन चार भावों में स्थित Brahaspati आपको धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष ये चार प्रकार के पुरुषार्थ प्रदान करते हैं। Brahaspati देव मानव की भौतिक क्षेत्र में उन्नति नहीं करते बल्कि आध्यात्मिक क्षेत्र में भी ज्ञान की चरम सीमा तक पहुंचा देते हैं। जीवन के महत्वपूर्ण विषयों पर Brahaspati का विशेष अधिकार है, जैसे शिक्षा, विवाह, संतान, धर्म, धन, परोपकार। जीवन के इन पक्षों से संतुष्ट व्यक्ति निसंदेह भाग्यशाली माना जाता है। एक महत्वपूर्ण ग्रंथ के श्लोक में वर्णित है कि ब्रह्मा ने कष्ट और दुख के भवसागर को पार करने के लिए Brahaspati और शुक्र नामक दो चप्पू बनाए। इनकी सहायता से व्यक्ति दोष रूपी समुद्र को पार करके दूसरे किनारे तक पहुंच सकता है, जहां शुभ कर्म है। अतः सात्विक गुणों के प्रदाता Brahaspati देव ही हैं, यह मानना चाहिए। पौराणिक शास्त्रों के अनुसार Brahaspati ग्रह ब्रह्मा जी का भी प्रतिनिधित्व करते हैं। शास्त्रों में Brahaspati को शील और धर्म का अवतार माना गया है। Brahaspati देव को vedic ज्योतिष में आकाश तत्व का अधिपति माना गया है। इसका गुण विशालता, विकास और व्यक्ति के जीवन में विस्तार का संकेत होता है। Brahaspati पिछले जन्मों के कर्म, धर्म, दर्शन, ज्ञान और संतानों से संबंधित विषयों के संतुलन का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। तो Brahaspati शिक्षा और ज्ञान के प्रसार से संबंधित भी है। आपकी kundali में Brahaspati उच्च होता है, अतः जिनकी kundali में Brahaspati उच्च होता है वे मनुष्य जीवन की प्रगति के साथ साथ कुछ मोटे या थुलथुल होते चले जाते हैं, किंतु उनका साम्राज्य और समृद्धि भी बढ़ती चली जाती है। कर्क राशि में Brahaspati उच्च के माने जाते हैं तो मकर राशि में नीच के माने जाते हैं। सूर्य, चंद्रमा, मंगल के साथ में Brahaspati की मित्रता है तो शुक्र और बुध के साथ में शत्रुवत संबंध रखते हैं, व्यवहार रखते हैं। राहु और केतु और शनि के साथ में Brahaspati का संबंध न्यूट्रल है, तटस्थ है।
आपकी राशि से सेकंड, फिफ्थ, सेवंथ, नाइन्थ और इलेवेंथ भाव में जब जब भी गोचरवश Brahaspati देव पधारेंगे तब आपको शुभ फल प्रदान ही करेंगे। Brahaspati के मीन राशि में प्रवेश करने पर आपकी राशि से कर्क राशि को फिफ्थ दृष्टि से, पंचम दृष्टि से, फिर कन्या राशि को सप्तम दृष्टि से और वृश्चिक राशि को नवम दृष्टि से दृष्टिपात करेंगे। Brahaspati की जहां जहां भी दृष्टि पड़ती है वहां वहां अपना शुभ प्रभाव दिखलाते ही हैं। 13 अप्रैल 2022 को Brahaspati पूर्व भाद्रपद नक्षत्र के चतुर्थ चरण में प्रवेश करके मीन राशि में आ जाएंगे तथा 23 अप्रैल 2023 तक मीन राशि में ही गतिशील रहेंगे। तो पूर्व भाद्रपद नक्षत्र के स्वामी स्वयं Brahaspati हैं। Brahaspati देव के इस राशि परिवर्तन का प्रभाव सभी राशियों पर होगा। आइए इस rashiphal के माध्यम से डालते हैं उन प्रभावों पर एक नजर। Brahaspati आपकी राशि से नाश भाव ट्वेल्थ हाउस और पराक्रम भाव थर्ड हाउस के स्वामी है तथा राशि से पराक्रम भाव थर्ड हाउस में गोचरवश Brahaspati देव का प्रवेश हो रहा है, जो कि सामान्य फलप्रद रहेगा। Brahaspati के राशि परिवर्तन से दाम्पत्य सुख भाव सेवंथ हाउस, भाग्य भाव नाइन्थ हाउस और लाभ भाव इलेवंथ हाउस पर दृष्टिपात होगा। और याद रखिए कि Brahaspati की दृष्टि में ही अमृत है, इसलिए जिस जिस भाव पर Brahaspati की दृष्टि पड़ेगी वहां का शुभ फल ज्यादा मिलेगा। राशि kundali में तीसरा भाव भाई बहनों के साथ संबंधों और पराक्रम के लिए जाना जाता है। Brahaspati की राशि परिवर्तन के कारण भाई बहनों के साथ में आपके संबंधों में सुधार होगा। पिछले लंबे समय से चले आ रहे मतभेद अब दूर हो सकते हैं। शारीरिक पीड़ा तो होगी और साथ ही साथ कुटुंबियों से, खानदान वालों से कुछ वाद विवाद भी हो सकता है। इस समय नौकरी पेशा या व्यापार करने वाले लोगों को भी थोड़ी बहुत परेशानी आ सकती है। आपके कामकाज में, आपके रोजगार में, आपके प्रोफेशन में कुछ विवादजनक स्थिति उत्पन्न हो सकती है या कई बार नौकरी छूटने की नौबत तक बन सकती है। सरकारी कर्मचारियों का विरोध या सरकारी कर्मचारियों से विरोध हो सकता है। इस गोचर में आपको अपने सहयोगियों से या अपने कर्मचारियों से सख्ती से पेश आने से बचना होगा। उनसे प्रेम पूर्वक बात करके ही काम निकलवाने की कोशिश करनी चाहिए। आपको अपने निवास स्थान में परिवर्तन करना पड़ सकता है। आत्मविश्वास में कमी महसूस होगी। विद्यार्थियों को शिक्षा से असंतुष्टि हो सकती है। घर, परिवार और धन संपत्ति पक्ष भी संतुष्टिप्रद नहीं रहेगा। आपको बुद्धि बल तो मिलेगा, नए नए आइडियाज भी आएंगे, परंतु आप उनका उपयोग सही ढंग से नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स के साथ में भी कुछ न कुछ बुरा हो सकता है। जो आपको सपोर्ट करने वाले फ्रेंड्स, उनके साथ में भी कुछ न कुछ परेशानी आ जाएंगी तो वो भी आपका सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, आपको हेल्प नहीं कर पाएंगे। धन और मान सम्मान की हानि हो सकती है, बदनाम हो सकते हैं। व्यावसायिक यात्राएं भी कुछ लाभदायक नहीं रहेंगी। फिर भी कुछ आर्थिक लाभ या राहत या बीच बीच में कुछ काम मिलने से, फायदा मिलने से काम चलता रहेगा। इस गोचर में आपकी यात्राएं तो ज़्यादा होगी, कोई तीर्थ स्थान पर भी जाना हो सकता है। प्राणायाम और योग में रुचि होने लगेगी। आपको Brahaspati के उपाय जरूर करने चाहिए, इससे Brahaspati की प्रतिकूलता में कुछ कमी मिल सकती है, आपको राहत मिल सकती है।
अब बात करते हैं Brahaspati के दृष्टिफल की। Brahaspati को दो विशेष दृष्टियां प्राप्त है, राशि से पंचम भाव और राशि से नवम भाव पर। राशि से सप्तम भाव में तो हर ग्रह दृष्टिपात करता है। ऐसी स्थिति में फिफ्थ, सेवंथ और नाइन्थ ये दृष्टिफल आपको मिलेगा। उसमें से सबसे पहले Brahaspati के पंचम दृष्टि का फल मैं आपको बतला रहा हूँ। Brahaspati अपनी पांचवी दृष्टि से उच्च भाव को कर्क राशि को देखने से दाम्पत्य सुख में सुखद अनुभूति होने लगेगी। जो लोग कोई न कोई गहरी फ्रेंडशिप में, रिलेशनशिप में है, या ये बोल सकते हैं प्रेम संबंधों के लिए गोचर काफी पॉजिटिव रहने वाला है। जो विवाह के इच्छुक हैं वे इस दौरान विवाह बंधन में बन सकते हैं। तो कई लोगों को इस गोचर में शादी का प्रस्ताव मिल सकता है, अर्थात कोई प्रपोजल मिल सकता है। आपके कामकाज में संघर्ष से आपको कुछ राहत मिल सकती है। इस गोचर में परिवार के सदस्यों के बीच में आपसी समझ को बढ़ाने की आवश्यकता पड़ेगी, अन्यथा वाद विवाद से अशांति फैल सकती है। जीवन साथी को स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां बढ़ सकती है और पड़ोसियों के साथ में संबंध खराब हो सकते हैं, नेगेटिव हो सकते हैं। आइए अब बात करें Brahaspati की सप्तम दृष्टि की, जो कि भाग्य भाव पर है, नाइन्थ हाउस पर है। तो Brahaspati की सातवीं दृष्टि से भाग्य के साथ में वृद्धि होगी। इस गोचर अवधि में आप धार्मिक कार्यों में, धार्मिक महोत्सवों में, मांगलिक कार्यों में ज्यादा हिस्सा लेंगे या आयोजन करवाएंगे। समाज में यश और सम्मान बढ़ सकता है इन कामों से। विद्यार्थियों के लिए उच्च शिक्षा या किसी अन्य कोर्स में एडमिशन के जो इच्छुक हैं उनको अपने प्रयास में सफलता मिल सकती है। नई योजनाओं में कुछ व्यवधान तो मिलेगा, मानसिक रूप से अशांत भी हो सकते हैं। अदालती मामलों में आपको कुछ सेटलमेंट से समाधान की उम्मीद कर सकते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से यह समय नाजुक है, आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। और जो लोग इम्यून सिस्टम वीक है जिनका, या जो ऑलरेडी किसी न किसी बीमारी से ग्रसित हैं, उनको तो ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। अब बात करते हैं Brahaspati की नवम दृष्टि की, जो कि लाभ भाव पर है, इलेवंथ हाउस पर है। तो Brahaspati की नवम दृष्टि से आमदनी की रुकावटों को दूर करेंगे और सफलता पाने लगेंगे। अपनी मेंटल पावर से आप कैरियर में वृद्धि का प्रयास करेंगे, लेकिन कारोबारी यात्राएं ज़्यादा फायदा नहीं दे पाएगी। जॉब वालों का भी कहीं न कहीं ट्रांसफर हो सकता है। जो लोग कारोबारी है वे अपने काम की गति को बढ़ाने के लिए प्रयास करेंगे और उनको प्रयास करना चाहिए, अन्यथा बहुत सी नई नई चुनौतियां सामने आने लगेंगी। जो लोग खेल या अभिनय से जुड़े हुए हैं उन्हें जोखिम लेने से बचना चाहिए। लोन के लिए अप्लाई करते समय आपको गंभीरता से सोचना पड़ेगा, अन्यथा आप इसे चुकाने में असमर्थ हो सकते हैं। अब आपके अंदर जो कामों को टाल मटोल करने की आदत बढ़ती जाएगी या अधिकता बढ़ती जाएगी, हर काम को आप कल पर टालने की कोशिश करेंगे। जितना हो सके खुद के व्यक्तित्व को निखारने की कोशिश करें, अपने आप के अंदर इंप्रूवमेंट ढूंढें या इंप्रूवमेंट करें, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। आइए अब बात करते हैं Brahaspati ग्रह की शांति के कुछ उपायों के बारे में।
अगर आप Brahaspati के दुष्प्रभाव से पीड़ित हैं तो अब मैं जो उपाय आपको बतलाने जा रहा हूं वो आपको जरूर करने चाहिए। मधुमेह अर्थात डायबिटीज का सीधा संबंध आपकी जन्म kundali में Brahaspati से माना जाता है। पारंपरिक हिंदू ज्योतिष के अनुसार Brahaspati की पूजा आराधना पेट को, आंतों को प्रभावित करने वाली बीमारियों से छुटकारा दिला सकती है तथा पापों का नाश कर सकती है। ऐसी स्थिति में जो भी डायबिटिक हैं, जो भी स्टमक या इंटेस्टाइन से संबंधित जो परेशानी वाले मरीज हैं या पीड़ित लोग हैं, उनको Brahaspati की पूजा उपासना से राहत मिलेगी। अब बात करते हैं Brahaspati के और उपायों की। सबसे पहले आपको दशावतार विष्णु कवच धारण करना चाहिए अथवा लक्ष्मी नारायण कवच धारण करना चाहिए। आप में से जो सामर्थ्यवान है वो दोनों का संयुक्त कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ही विष्णु से संबंधित है। जन्म kundali में Brahaspati शुभ भावों का स्वामी हो तो पुखराज या सुनहला पहने। पुखराज बहुत महंगा रत्न होता है, उसकी जगह पे सुनहला पहन सकते हैं। Brahaspati ग्रह के यंत्र की अंगूठी बना करके धारण कर सकते हैं, या जो पैंडल पहनना चाहते हैं वो Brahaspati ग्रह के यंत्र के साथ में पुखराज या सुनहला जड़वा करके भी धारण कर सकते हैं। Brahaspati ग्रह का पिरामिड या नवग्रह दोष निवारक पिरामिड आप जहां सोते हैं वहां साइड टेबल पर रखना है। ये आपकी माइंड, बॉडी और सोल को ट्यून अप करता है। जो भी ग्रह राशि परिवर्तन करते हैं उसका सबसे पहले असर आपकी बुद्धि पर पड़ता है, उसके बाद में आपके शरीर पर। तो आपके शरीर और बुद्धि पर इसका नेगेटिव प्रभाव नहीं पड़े इसी चीज के लिए, या ये बोल सकते हैं पिरामिड जहां पर रहता है वहां पर एनर्जी स्प्रेड करता है, नेगेटिविटी को सोख लेता है, वो स्थिति आपके लिए हमेशा शुभ रहेगी। विष्णु प्रतिमा पर, और यदि आपके पास में पारद विष्णु प्रतिमा हो या चांदी की प्रतिमा हो तो आपको घर की पूजा में स्थापित करके नित्य उस पर अभिषेक करना चाहिए। और अभिषेक करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का मन ही मन उच्चारण करना चाहिए। तो बृहस्पतिवार के दिन आपको गाय को गुड़ और केला खिलाना चाहिए। ठीक, मैं समझता हूं कि हर जगह पे हर शहर में यह संभव नहीं है। आप में से जो लोग न्यूयॉर्क में रहते होंगे या जो सिडनी में रहते होंगे या वो लोग जो लंदन में रहते होंगे उनके लिए तो संभव नहीं है, लेकिन ये rashiphal हर किसी कंट्री के लिए, हर किसी पर्सन के लिए उतना ही उपयोगी है। तो आप में से जो लोग ये उपाय नहीं कर पाए वो उसका अल्टरनेट ढूंढ लें, क्योंकि मंत्र जाप तो हर व्यक्ति कर सकता है, चाहे कोई भी कंट्री में रहता है, और दान हर व्यक्ति कर सकता है जहां पर भी उसको लगे कि इस व्यक्ति को जरूरत है। तो ऐसी स्थिति में गुड़, केला और चने की दाल, ये सब जो पीली वस्तुएं हैं वो आप दान कर सकते हैं जरूरतमंद व्यक्ति को। पुरुष सूक्त या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, और या फिर जो मंत्र अब मैं बता रहा हूं उसमें से कोई भी मंत्र जो आपको इजी लगता है उस मंत्र का जाप करें। जैसे Brahaspati का एकाक्षरी मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः, और या फिर Brahaspati का जो एक और बीज मंत्र है ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। जो आपको अच्छा लगे, इजी लगे, वो आप जाप कर सकते हैं। तो इस प्रकार Brahaspati के प्रतिकूल प्रभावों से, नेगेटिव प्रभावों से आप राहत भी प्राप्त कर सकते हैं। हर किसी राशि को Brahaspati का शुभ परिणाम ही मिले ये भी जरूरी नहीं है, और हर किसी को अशुभ परिणाम मिले ये भी जरूरी नहीं है। लेकिन जिनको Brahaspati का अशुभ परिणाम मिल रहा है या जिनको अशुभ परिणाम मिलेगा, जैसा मैंने rashiphal में बतलाया है, उन लोगों को Brahaspati के दान, पूजा, उपासना, मंत्र जाप करने से राहत मिलती है, इसमें कोई संशय नहीं है। ये Brahaspati का यह rashiphal आपकी जन्म kundali में सिर्फ एक जो ग्रह चंद्रमा उसको आधार मान करके मैंने बतलाया है। आपकी kundali में Brahaspati कैसा है, आपको कौन सी दशा चल रही है, Brahaspati किन ग्रहों के साथ में, किन ग्रहों की दृष्टि में, कितनी डिग्री के, इसका असर भी इस rashiphal को प्रभावित करेगा। तो आप में से जो लोग अपनी जन्म kundali के द्वारा इस rashiphal को जानना चाहते हैं, Brahaspati का गोचर, शनि का गोचर या राहु का गोचर, क्योंकि ये सभी के सभी एक माह में अप्रैल 2022 में ही अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं, तो आप चाहें तो अपनी राशि अपनी जन्म kundali के अनुसार भी विश्लेषण करवा सकते हैं। और उससे ज़्यादा अच्छा होगा कि जो आपकी समस्याएं चल रही है, जो आपके प्रश्न है, जो आपकी जिज्ञासा है, उन सभी का समाधान प्राप्त करें और आप विस्तार से kundali विश्लेषण कराएं। और आप अपनी जन्म kundali विश्लेषण के लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं वहाँ पर संपर्क स्थापित कर सकते हैं। जिन शहरों में मैं आऊँगा वहाँ पर रूबरू मिल सकते हैं, और या फिर टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से आप और मैं आपकी जन्म kundali पर, आपकी समस्याओं पर, आपकी जिज्ञासा पर, प्रश्नों पर बात करते रहेंगे। और जो भी उपाय होंगे, उचित उपाय होंगे, सरल समाधान होंगे, वो मैं आपको बतलाऊंगा। इस एपिसोड को यहीं समाप्त करते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे-छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का विशेष ध्यान रखें, उनका ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भगवान विष्णुदेव आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।